Hello everyone, welcome back my YouTube channel Akki this side. तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप gmail account पर contact number save कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा, आपको अपने सबसे पहले आपको अपने फाइल को ओपन कर लेना है, माई माई फाइल को। तो यहाँ मैं ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। और यहाँ आपको फाइल मैनेजर में आ जाना है और यहाँ मैंने कॉन्टैक्ट नंबर इंपोर्ट कर रखे थे, जो मैं यहाँ आपको फ़ाइल दिखा देता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं, यहाँ मैंने ये इंपोर्ट कर रखी है फ़ाइल कॉन्टैक्ट की। इसको मैं आपको अटैच इंपोर्ट करके दिखाऊंगा कि किस तरीके से आप gmail gmail account पर आप अपने नंबर save कर सकते हैं सभी को। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको अपने gmail account को ओपन कर लेना। तो आप देख सकते हैं यहाँ मैंने अपने gmail account को ओपन कर लिया। उसके बाद आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ टॉप में देखने को मिलेगा इमेज देखने को मिलेगी gmail account की, तो आपको इस पर क्लिक करना है। और यहाँ आपको देखने को मिलेगा गूगल अकाउंट, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको देखने को मिलेगा home, personal info, data and privacy, यहाँ और यहाँ देखने को मिल रहा है पीपल एंड शेयरिंग, तो आपको इस पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ आपको देखने को मिलेगा, यहाँ फर्स्ट में आपको देखने को मिलेगा कॉन्टैक्ट। देन इसके बाद यहाँ आपको देखना कॉन्टैक्ट इन्फो सेव फ्रॉम, तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ इसके एरो पे। एरो पे क्लिक करने के बाद अगर आपने ये डिसेबल कर रखा है तो आपको ये बटन इनेबल कर लेना है। उसके बाद आपको बैक हो जाना है। बैक होने के बाद फिर से मुझे क्या करना है, यहाँ यहाँ देखने को मिला है फर्स्ट में कॉन्टैक्ट, तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। कॉन्टैक्ट पे क्लिक करेंगे तो आप इस तरीके से ब्राउज़र पर किसी भी आप ब्राउज़र पे लॉगिन। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ आपको देखने में स्टे ऑन वेब और यूज़ ऐप। अगर आप चाहे तो इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। यूज़ ऐप करेंगे तो आप इस ऐप ये आपको सीधा डायरेक्ट हो जाएंगे आप प्ले स्टोर पे। प्ले स्टोर से आपको इस ऐप को डाउनलोड करना है, वरना आप इसे स्टे ऑन वेब पे कर लेना इस तरीके से। तो आपके जो contact number है, आपको जो मेरे पहले के contact number वो मुझे इस तरीके से शो हो रहे हैं। और देन यहाँ आपको देखने को मिलेगा, यहाँ आपको देखने को ये प्रिंट देखने को, ये इंपोर्ट देखने को मिल रहा है। और साइड में आप देख सकते हैं यहाँ मैं इस पर ये एरो का निशान इस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ देखने को Google C S B, Outlook C S B, V card. और देन इसके बाद इसका एरो देखने को मिल रहा है, तो मैं इसको इग्नोर करता हूँ। और देन इसके बाद यहाँ देख सकते हैं यहाँ जो आपको देखने को मिल रहा है प्लस का आइकन, ये मैं आपको प्लस का आइकन ये देखने को मिल रहा है साइड में, आप देख सकते हैं ये वाला, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ आपको देखना है क्रिएट ए कॉन्टैक्ट। अब आप जिस भी पर्सन का contact number gmail पर save करना चाहते हैं, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और उसका ईमेल नम, mobile number यहाँ मेंशन करके आप उसका contact number save कर सकते हैं। तो यहाँ मैं बैक हो जाता हूँ। उसके बाद आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ देखने को मिलेगी टॉप में थ्री डॉट की लाइन देखने को मिलेगा, थ्री डॉट की लाइन पे आना है। थ्री डॉट की लाइन पे आने के बाद यहाँ आपको देखने को मिलेगा सबसे आपको यहाँ आपको देखने को मिलेगा इम्पोर्ट। तो यहाँ मैं इंपोर्ट पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ मुझे क्या करना होगा, यहाँ देखने को मिला है सेलेक्ट फाइल। अब मैं अपने जो मैंने आपको फाइल मैनेजर दिखाई थी फाइल में कॉन्टैक्ट की, वो मुझे यहाँ ये फाइल मैनेजर वहाँ से वो सिलेक्ट कर लेनी है मुझे अपनी गैलरी से। तो मैंने जो फाइल थी कॉन्टैक्ट की वो मेरी जो इंपोर्ट हो चुकी है और आप देख सकते हैं जो contact number थे वो मुझे इस तरीके से मेरे जो सारे जो contact number थे वो मुझे रिफ्लेक्ट हो चुके हैं। देन इससे दूसरा तरीका क्या है, जब आप अपने मोबाइल में gmail account लॉगिन कर लेंगे तो यहाँ आपको देखने को मिला आपका डायल पैड देखने को मिला है। मैं डायल पैड पे क्लिक करता हूँ, डायल पैड ओपन ओपन कर लिया। देन उसके बाद यहाँ मैं यहाँ जो भी मुझे नंबर टाइप करना है वो यहाँ मैं टाइप कर लेता हूँ। देन इसे मैं टाइप, अभी मान लो ये मुझे contact number save करना है तो मुझे क्या करना होगा, यहाँ देखने को मिलेगा ऐड ए कॉन्टैक्ट या आप create a new create a new contact भी कर सकते हैं। यहाँ मैं create a create new contact पर क्लिक करता हूँ। देन उसके बाद यहाँ आपको इस तरीके से gmail आपको रिफ्लेक्ट हो जाएगा। अब आप जो आपने मोबाइल में gmail लॉगिन करी है, यहाँ आपको काफ़ी जो भी आपने अपने मोबाइल में gmail लॉगिन करके एक दो जि, जितनी भी आपके मोबाइल में gmail लॉगिन है वो आपको यहाँ इस तरीके से रिफ्लेक्ट हो जाएंगे। अब आप जिस भी gmail पर अपना contact number save करना चाहते हैं वो आपको यहाँ इस तरह वो gmail सेलेक्ट करनी है और यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ नाम नाम वगैरह डाल के उस पर्सन का contact number save कर सकते हैं। तो ये ये तरीका है कि gmail पर आप इस तरीके से contact number save कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thank you so much.